हेलो फैमिली, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। लेकिन ये जो cryptocurrency मार्केट के अंदर थोड़ी सी करेक्शन देखने को मिल रही है, कहीं ना कहीं आपके मन में भी एक सवाल आने लगा होगा कि क्या ये 23 से पच्चीस हज़ार डॉलर के बीच में जो झूल रहा है, क्या यहीं झूलता रहेगा या तेईस हज़ार डॉलर से नीचे आएगा तो कहाँ तक आ सकता है? यही आपके मन के अंदर सवाल होगा ना। और ये इस ये एक्चुअल में मार्केट के अंदर हमें क्रैश देखने को क्यों मिला, यही इंपॉर्टेंट सवाल होगा ना। तो इन सवालों के आज मैं जवाब देने वाला हूँ। घबराने से कुछ नहीं होता, अपॉर्चुनिटीज़ को तलाशो, ढूंढो और उस हिसाब से यहाँ पे शॉर्ट टर्म में ट्रेड कर रहे हो तो इनका फ़ायदा उठाया जा सकता है। और इसी चीज़ पे हम हर बार फोकस करते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, जब आपको पता है कि ये सपोर्ट है और अगर इसको नीचे जाता है तो आपका स्टॉप लॉस ट्रिगर होगा और वहाँ पे आप लॉस बुक करोगे। अगर मैं bitcoin की बात करता हूँ, तेईस से पच्चीस हज़ार डॉलर के बीच में इसने पाँच से सात बार मौके दिए कि हज़ार डॉलर का आप डिफरेंस का जो है जो फ़ायदा उठा सके। अगर पाँच सात बार अगर फ़ायदा उठाते हो और एक बार लॉस होता है तो ट्रेडर का ट्रेडर असली ट्रेडर की यही पहचान होती है कि ऑन एन एवरेज मैं घर में क्या लेके गया, ऑन एन एवरेज मेरे को क्या फ़ायदा हुआ। लेकिन हमारे साथ में हम ट्रेड तो करते नहीं हैं, हम करते हैं अपना दिल लगा लेते हैं, इमोशंस दिखाते हैं, स्टॉप लॉस लगाते नहीं हैं और बाद में जब नीचे चला जाए तो जो है परेशान होते हैं, डिस्टर्ब होते हैं। और वही चीज़ हम आपको सिखाते हैं स्टॉप लॉस क्यों ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर bitcoin के बारे में तो मैं बात करूंगा ही, साथ के साथ में तीन चार कॉइन जो आप रेगुलर पूछते हो, Ethereum, Dot, Matic, इनका भी क्या लगता है वो भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। तो परेशान मत होइए, उम्मीद करता हूँ कंटेंट आपको अच्छा लगता है हमारा, तो लाइक ज़रूर करके जाइए, हम अपना प्यार दिखाइए। सिचुएशन कैसी भी हो, हम आपके साथ यहाँ पर रहते हैं और लगातार आपको अप टू डेट रखते हैं हर चीज़ों के लिए। और ट्वीट और साथ के साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। दोस्तों, सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा, ये हफ्ता जो था ना वो काफ़ी कुछ इवेंटफुल था, यानी कि फेड से रिलेटेड या अमेरिका से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें आनी थी और यही चीज़ हमने आपको ट्वी-, अपने ट्विटर Telegram पे पहले ही अवेयर कर दी थी। तो इसलिए कहते हैं अगर आपने हमारा ट्विटर Telegram को फॉलो नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसको फॉलो कर लीजिए। तो तीन बड़े इवेंट थे जो शुरू हुए थे वेंसडे से, और आपको पता है एफओएमसी के मिनट्स आने थे, थोड़ी फ्लक्चुएशन देखने को मिली थी, लेकिन उसका कुछ ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं देखने को मिला था, क्योंकि वहाँ ये बोला गया था कि 50 जो बेसिस पॉइंट बढ़ाने के फेवर में बहुत कम लोग हैं, लेकिन 25 बेसिस पॉइंट यानी कि जो इंटरेस्ट रेट हाइक की बात करें वो बढ़ाने के चक, जो, जो है वो बढ़ाएंगे ही, वो कंटिन्यू रहेगा। और जब तक ये कंटिन्यू रहेगा तो मामला जो है अगर ग्लोबल स्टॉक मार्केट की बात करें उसके अंदर ऐसा ही रहेगा, डर का माहौल रहेगा।
और यहाँ पर अगले दिन जो होना था वो जीडीपी की रिपोर्ट आनी थी और कल रात को आना था पीसीई इंडेक्स इन्फ्लेशन रिपोर्ट। अब ये पीसीई इंडेक्स इन्फ्लेशन रिपोर्ट क्या होती है, इन्फ्लेशन का डाटा आप समझ लीजिए इन शॉर्ट। एक्चुअल में कहते हैं इसको पर्सनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर पीसीई, उसका डाटा निकल के आना था और वो भैया इन्फ्लेशन इन शॉर्ट आप समझ लीजिए 0.6% बढ़कर आया और इसका इम्पैक्ट पूरी ग्लोबल स्टॉक मार्केट पे और अमेरिकन मार्केट पे आपको देखने को मिला। और आप देखते हो यूएसए की मार्केट डाउ जोन्स हो, एस एन पी 500 हो, नैस्डैक हो, वो एक डेढ़ परसेंट तक टूट गए और यही चीज़ उसका ऐसा ही इम्पैक्ट लगभग यूरोपियन मार्केट पे हमें देखने को मिला, इंडियन मार्केट पे भी हमें देखने को मिलता है। और अगर आज शायद सैटरडे ना होता तो यहाँ पे आज भी देखने को मिलता है। तो इसका जो है एक मेजर इम्पैक्ट यहाँ पर bitcoin के ऊपर देखने को मिल रहा है और यही जो है एक बड़ा रीज़न निकल के आ रहा है कि हमने कल bitcoin का प्राइस तेईस हज़ार डॉलर के नीचे एक विक बनाई, लोगों को लिक्विडेट किया और वहाँ पे दोबारा वो वापस चला गया। एक और इम्पॉर्टेंट फैक्टर है जब ऐसी चीज़ आती है और डॉलर का मजबूत होना, डी एक्स वाई इंडेक्स की बात करते हैं, वो भी शूट अप किया, उसका भी इम्पैक्ट हमें देखने को यहाँ पे मिल रहा है। जो अगर आप देखोगे जब bitcoin अच्छा खासा पीक पे चला गया, पच्चीस हज़ार डॉलर के आसपास आ गया था, तब वो जो था 101 के आसपास था, वो भी धीरे धीरे बढ़ रहा है और 105 पे चला गया है। तो इसका भी एक इम्पैक्ट हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो ये दो बड़े कारण हैं जिसकी वजह से हमें अभी bitcoin और cryptocurrency मार्केट के अंदर पैनिक देखने को मिल रहा है। ये तो एक दो रीज़न है और ये टेम्परेरी रीज़न होते हैं और ये चीज़ों को हमने जो है पक्का करके चलना होता है। अब कई लोग बोलेंगे इन्फ्लेशन से फ़र्क क्या पड़ने वाला है। अब इन्फ्लेशन का ही तो सारा खेल चल रहा है पिछले एक डेढ़ साल से, और इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए तो ये जो फेड है, जो वहाँ के सेंट्रल बैंक है, वो इंटरेस्ट रेट हाइक कर रहा है, बेसिस पॉइंट बढ़ा रहा है। और अगर ऐसा हुआ है तो संभावना ज़्यादा हो गई है कि 0.25 की जगह 0.5 ना बढ़ा दें, और इसी का इम्पैक्ट स्टॉक मार्केट और cryptocurrency मार्केट पे देखने को यहाँ मिल रहा है। आइडिया लग गया कि क्यों कल मार्केट के अंदर पैनिक देखने को मिला। अब हम बात करते हैं कि एक्चुअल में आपको सबसे पहले समझना पड़ेगा कि bitcoin का खेल क्या चल रहा है। एक्चुअल में देखते हो तो एक और इम्पॉर्टेंट रीज़न है और वो चीज़ है कि इस मंथ की क्लोजिंग होनी है। हम वीकली क्लोजिंग 200 वीकली मूविंग एवरेज से ऊपर नहीं कर पा रहे हैं और ये भी एक कहीं ना कहीं बार बार हिट कर रहा था, हमने देखा, लेकिन उसके ऊपर वो क्लोज नहीं कर पाया, जैसा अभी आपको चार्ट के अंदर दिख रहा है। तीन चार बार, तीन क्या पांच बार उसने कोशिश की लेकिन उसके ऊपर क्लोज नहीं कर पाया। देखो विक बनती है, नीचे आ रहा था, एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। और 2019 के अंदर भी कुछ कुछ ऐसा ही था, लेकिन जो क्या होता है जब थोड़ा टाइम लगता है मार्केट को चीज़ों को करने में, लेकिन परेशान नहीं होना है।
अब दूसरा इंपॉर्टेंट जो फैक्टर है वो है 30 जो जो 50 मंथली मूविंग एवरेज की बात करते हैं। ये जो येलो लाइन दिख रही है, ऊपर जो ब्लू लाइन दिख रही है वो जो है आपका 200 वीकली मूविंग एवरेज है। अब 50 मंथली मूविंग एवरेज की बात करते हैं तेईस हज़ार दो सौ डॉलर के आसपास। तो यहाँ पर ये भी एक प्रेशर बन रहा है कि क्या ये मंथली मूविंग एवरेज के नीचे क्लोज करेगा या ऊपर क्लोज करेगा। अगर ये ऊपर, और इस ये भी एक साइकोलॉजिकल एक बड़ा समझ लीजिए एक बहुत बड़ा फैक्टर है, क्योंकि ये भी एक रेजिस्टेंस और सपोर्ट का आपको याद होगा काफ़ी टाइम से इस रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। और अगर इस बार भी ये रेजिस्टेंस का काम किया तो आप कह लीजिए तेईस हज़ार डॉलर से लेके तेईस हज़ार पाँच सौ छः सौ डॉलर पे जो ये है इस टाइम पे, वो एक पाँच जो है एक रेजिस्टेंस जोन है या एक रेजिस्टेंस है। पाँच सौ तेईस हज़ार पाँच सौ छः सौ डॉलर से ऊपर क्लोज करता है तो आप समझ लीजिएगा तो मंथली क्लोजिंग का एक इम्पैक्ट पिछली बार नहीं कर पाया था जनवरी के अंदर, फरवरी के अंदर भी वही एक प्रेशर बन रहा है, इसके ऊपर नहीं क्लोज कर पाया तो हम आपको दो चीज़ें बोलते हैं, 200 वीकली मूविंग एवरेज और 50 मंथली मूविंग एवरेज के ऊपर ये क्लोज करेगा, तभी एक नया ट्रेंड या आप कह लीजिए एक इम्पैक्ट देखने को मिलेगा बुलिश ट्रेंड का। ना वो 200 के ऊपर कर पा रहा है ना वो 50 के ऊपर, और इस टाइम पे 50 के लिए ऊपर क्लोज करने के लिए भी ये जूझ रहा है। अगर ये इसके ऊपर क्लोज कर पाया तो एक पहला सिग्नल होगा ग्रीन सिग्नल कि ओके है, और अगर उसके ऊपर जाता है 200 से तो आप समझ लीजिएगा आने वाले टाइम के अंदर अगले एक दो क्वार्टर के अंदर हमें और बड़ा पंप देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर हिस्टोरिकली डाटा को चेक करते हैं तो कहीं ना कहीं अभी हम 50-60% की ग्रोथ दिखाई है, और अगर देखो मिड में जब तक आएंगे इस साल के तो कम से कम bitcoin का प्राइस 30 से पैंतीस हज़ार डॉलर के बीच में होना चाहिए, अगर उसको भी कंसीडर करते हैं। ये चीज़ आपको <clears throat> उम्मीद करता हूँ ओवरऑल समझ में आ गया होगा कि क्या चल रहा है। और यहाँ पर अपॉर्चुनिटी तो मिलती है। एक और टेक्निकल जो इंडिकेटर है वो है फिबोनाची की रिट्रेसमेंट। अगर तेईस हज़ार डॉलर आप देखो, हम हमेशा बोलते हैं तेईस हज़ार डॉलर एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है, क्योंकि वहाँ पे फिबोनाची की एक जो है इंपॉर्टेंट रेशियो आती है और वो एक सपोर्ट है। उम्मीद है कि वो सपोर्ट बन के निकल के आएगी। अगर यहाँ नहीं टिकता है तो इसके दो लेवल्स हैं जिनको हमने देखना है, एक है बाईस हज़ार दो सौ डॉलर और एक है आपका 200 डेली मूविंग एवरेज जो आता है उन्नीस हज़ार छः सौ डॉलर। अगर तेईस हज़ार डॉलर पे ये नहीं टिकता है तो और आपके स्टॉप लॉस ट्रिगर होते हैं और मार्केट के अंदर सेंटीमेंट्स बिगड़ते हैं, तो ये दो लेवल्स हैं, एक आपका बाईस हज़ार दो सौ डॉलर और एक है उन्नीस हज़ार छः सौ से बीस हज़ार डॉलर। आप समझ लीजिएगा कि अगर बुरे हालात होते हैं तो ये टेस्ट कर सकता है, अगर ऐसा होता है।
तो दोस्तों एक अपॉर्चुनिटी की तरह इसको लीजिएगा, बीस हज़ार डॉलर के आसपास अगर आपको ये मिल जाए। हम ये नहीं कह रहे इसकी संभावना बहुत कम है, क्योंकि ऑलरेडी करेक्शन चल रही है और अगर बुरे हालात हुए तेईस हज़ार में डॉलर से तो बाईस हज़ार दो सौ डॉलर तक ये आ सकता है। तो दो पार्ट के अंदर इनफैक्ट आप अगर, अगर आपने अभी तक बाइंग नहीं किया और पार्ट में बाय कर रहे हो तो तीन पार्ट के अंदर इस टाइम पे बनता है। एक है तेईस हज़ार डॉलर, एक है बाईस हज़ार दो सौ डॉलर और एक है आपका उन्नीस हज़ार छः सौ से बीस हज़ार डॉलर का जोन। और अगर यहाँ से रेजिस्टेंस मिलती है तो आपको पता ही है वो जो 200 वीकली मूविंग एवरेज का है पच्चीस हज़ार डॉलर के आसपास, वो इसके लिए रेजिस्टेंस का काम इस टाइम पे कर रहा है। बार बार हिट किया, लोगों की उम्मीदें बढ़ने लगी, अब तो पच्चीस हज़ार को ब्रेक करेगा, लेकिन हम हमेशा ये बोलते हैं ये इट्स नॉट सो ईजी जितना हमें लगता है। और ये मैनिपुलेटर्स दोस्त आपको यहाँ पे कमाने देने के लिए नहीं है, वो पैसा बनाने के लिए। अगर जो आप सोचोगे वो उसका उल्टा करते हैं, और वही चीज़ आपको यहाँ सीखनी है कि क्या हो रहा है और क्या करना है। इमोशंस नहीं दिखाने हैं, स्टॉप लॉस और जो है अगर आपका ट्रेड सेल हो रहा है, टारगेट अचीव है, तो भैया माल निकालो, शॉर्ट टर्म में देख रहे हो। इसलिए कहते हैं दो माइंड आपको रखने चाहिए, एक शॉर्ट टर्म का, एक लॉन्ग टर्म का। <laughs> उम्मीद करता हूँ कंटेंट अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। समझ में आ रही होंगी, कई कुछ बार मैं कड़वी बात बोल देता हूँ, लेकिन मेरी इंटेंशन आपको हर्ट करने की नहीं होती है, रियलाइज़ करवाने की होती है कि भैया यहाँ पर मार्केट के अंदर इमोशन से काम नहीं चलता है। अब बात कर लेते हैं फटाक से हम Ethereum की। Ethereum साढ़े सत्रह सौ का इसका टारगेट था, इसने अचीव किया। क्या हमें यहाँ एंट्री लेनी चाहिए? एक्चुअल में देखें तो लगभग पंद्रह सौ सत्तर डॉलर के आसपास एक एंट्री बनती है, लेकिन हम यहाँ एंट्री के लिए नहीं देखेंगे हम, क्योंकि ऑलरेडी बहुत ज़्यादा इसकी हाइप हो चुकी है, शंघाई अपग्रेड की भी बात हो रही है। हम देखेंगे चौदह सौ चालीस डॉलर के आसपास और तेरह सौ साठ डॉलर के आसपास अगर ये आता है या तेरह सौ डॉलर के आसपास आता है तो हम इसके अंदर एंट्री बनाने की सोचेंगे। फिलहाल हम इसके अंदर एंट्री नहीं लेंगे, हम वेट करेंगे, या अगर इस रेट से जाएगा ऊपर तो कोई बात नहीं, बहुत और कॉइन है और देखेंगे, ठीक है। तो इन चीज़ों को समझना है। Matic के अंदर भी हम यही करने वाले हैं। Matic का इसने हमारा 1.3 और डेढ़ डॉलर जो हम बोल रहे थे उसका टारगेट अचीव किया, और जब मार्केट इतनी अच्छी एक्स्ट्राऑर्डिनरी जाती है तो भैया वो नीचे भी तो आएगी ना, वेट भी तो करो, करेक्शन हेल्दी आनी चाहिए। आर एस आई ब्रीद आउट हो रही है, वो एक सिग्नल तो दे रही है ना। तो यहाँ पर अगर हम एंट्री के लिए देखते हैं Matic के अंदर तो हमारी 1.15 जो हमारी रेजिस्टेंस था वो अब हमारे लिए सपोर्ट है, तो वहाँ देखेंगे और एक एंट्री हम लगभग एक डॉलर के आसपास देखेंगे। हम इसके अंदर भी अभी कोई जल्दबाजी नहीं करने वाले हैं अगर ये आता है, नहीं तो हम दूसरे कॉइन पे फोकस करेंगे जो हमें लगता है कि यहाँ पर उनके अंदर ज़्यादा पोटेंशियल लग रहा है। अगर डॉट की बात करते हैं तो डॉट की एंट्री लगभग बनती है सिक्स, एक तो सिक्स डॉलर के आसपास और दूसरी बनती है लगभग फाइव पॉइंट सिक्स डॉलर। तो इन कॉइन्स के अंदर सिचुएशन क्या है कि बेटर यही रहेगा, अगर आपने एक एंट्री ली हुई है तो एक अलग चीज़ है, लेकिन अगर आप एंट्री के लिए देख रहे हो, फ्रेश एंट्री देख रहे हो, तो दो पार्ट के अंदर लगभग छः डॉलर के आसपास आए तो यहाँ पे डॉट में भी एंट्री लीजिएगा और एक, एक एंट्री आपकी फाइव पॉइंट सिक्स डॉलर के आसपास बनती है। तो बेटर यही रहेगा कि थोड़ा सा वेट कर सको, तो यहाँ पे अगर एंट्री मिले तो करें, नहीं तो कोई बात नहीं, हम लगातार आपके साथ में कॉइन शेयर कर रहे हैं, वो ही कोई ना कोई आपको एक अच्छा रिटर्न दे के जा सकते हैं। बाकी bitcoin के अंदर तीन एंट्री बनती हैं, तेईस हज़ार डॉलर पे, बाईस हज़ार दो सौ डॉलर पे और उन्नीस हज़ार छः सौ से बीस हज़ार डॉलर पे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, समझ में आ गया होगा कि क्या हो रहा है और क्यों इसका एक इम्पैक्ट पड़ता है और इन सारी चीज़ों को आपको लेके चलना पड़ता है। लेकिन अगर ब्रॉडर पिक्चर देखें, थोड़ा सा आप चीज़ों को समझ सकें या लॉन्ग टर्म का विजन लें, तो यहाँ पे cryptocurrency मार्केट पंद्रह हज़ार डॉलर पे जब आज छोड़ दी थी तो क्या निराश किया। तो ऐसा ही हमें लगता है कि थोड़ा सा अगर बड़ा विजन लेके चलेंगे और मार्केट जब ऐसे जाती है तो थोड़ी करेक्ट भी करती है, यूं नहीं जाती है, यूं यूं जाती है, ठीक है। तो थोड़ा सा बड़ा विजन लेंगे तो यहाँ पर cryptocurrency मार्केट हमें अपॉर्चुनिटी देती दिखती है। और यही चीज़ एक और इम्पॉर्टेंट अपडेट है, मैं, मैंने, मुझे लग रहा है कि मैं आपको वो भी दे दूं कि G20 की अध्यक्षता हमें पता है कि हमारी जो है गवर्नमेंट कर रही है, और यहाँ पर फाइनेंस मिनिस्ट्री की तरफ से अपडेट आया है कि जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं श्रीमती निर्मला जो सीतारमन, उन्होंने जो अपने क्लोजिंग रिमार्क के अंदर crypto एसेट्स को लेके, ठीक है, वेलकम किया है कि वेलकम सपोर्ट जो G20 की अध्यक्षता हो रही है उसके लिए वेलकम किया है crypto asset, specially with regard of building and understanding the micro financial जो होते हैं इम्प्लीकेशंस कैसे हो सकते हैं कोऑर्डिनेट करने के लिए ग्लोबल पॉलिसी के लिए। तो यानी कि cryptocurrency को लेके ग्लोबली हमारी फाइनेंस मिनिस्टर अगर हम अध्यक्षता कर रहे हैं, G20 के सारे देश हैं बड़े, तो वहाँ पे कुछ ना कुछ निकल के आ सकता है, एक पॉलिसी के ऊपर डिसाइड किया जा सकता है कि ऐसे सेट ऑफ रूल होंगे, लेकिन वो इम्प्लीमेंट होंगे क्योंकि हर कंट्री का अलग-अलग सिस्टम होता है, थोड़ा टाइम लगता है उस चीज़ के अंदर, तो कई बार हमने देखा है सालों लग जाते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर ऐसा कुछ एक, एक पेज पे आते हैं कि ये सेट ऑफ रूल आने चाहिए या ये ऐसे रेगुलेट होना चाहिए, तो ये सारा चीज़ें G20 के अंदर चल रही हैं cryptocurrency को लेके, तो उम्मीद है कुछ ना कुछ निकल के आ सकता है। और अगर कुछ निकल के आता है तो अल्टीमेटली आपको ग्लोबली रेगुलेशंस देखने को मिल सकते हैं। क्योंकि हमारी फाइनेंस मिनिस्टर की बात करें, उनका कहना है कि भैया अकेले हम कुछ नहीं कर सकते, हम, हमें नहीं लगता कि कुछ फ़ायदा होगा, लेकिन हाँ अगर सारी दुनिया एक साथ आके रूल्स रेगुलेशन बनाती है तो उसका एक इम्पैक्ट पड़ सकता है और तब एक सॉल्यूशन निकल के आ सकता है। आपको क्या लगता है कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा।
और इसी के साथ छोड़ जाते हैं और घबराने से कुछ नहीं होता। उम्मीद करूँगा आ, वीडियो अच्छी लगी है, कंटेंट अच्छा लगता है तो और तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, हमारी फैमिली का हिस्सा बनिए। ट्विटर Telegram को फॉलो कर लीजिए, बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन अपडेट होती है जो हम वहाँ करते हैं, कई बार यहाँ मिस हो जाती हैं या कई बार यहाँ पर हम देते नहीं हैं और वो बहुत कई बार इंस्टेंटली आपको चाहिए होती हैं, तो उसके लिए ट्विटर Telegram को फॉलो कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसी से फॉलो कीजिएगा। बहुत सारे स्कैमर हमारे नाम से स्कैम करने की कोशिश कर रहे हैं, उससे भी आप बच पाओगे। अभी के लिए विदा लेता हूँ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।